प्रधान मंत्री मोदी को गाली देने में विरोधियों ने हाफ सेंचुरी लगा दी है। बीजेपी के मुताबिक प्रधान मंत्री मोदी को अब तक बावन गालियां दी जा चुकी है। कल बिहार की पूर मुख्य मंतरी राबडी देवी ने पीएम मोदी को नाली का कीड़ा कह दिया वही कॉंग्रूस नेता संजय निरूपम ने पीएम मोदी के तुलना औरंग जेप से कर दी मोदी को गाली देने में एक नाला के कीड़ा है मीच के सब कहा दिया मोदी को बदनाम करने में एक वो तस्कर है मोदी के खिलाफ गाली गैंग 2019 की सियासी महाभारत गालियों की चुनावी लीला तक पहुंच जाएगी इसका अंदादा देश में किसी को नहीं रहा होगा ऐसा लग रहा है कि मोदी के खिलाफ गाली गैंग अगले पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ देगा कुछ अब शब्द तो ऐसे हैं जो हम आपको सुना भी नहीं सकते पीए मोदी को दी गई गालीयों के लिस्ट तो बहुत लंबी है सभी गालीयों आपको सुनाएंगे तो शाम से सुभा हो जाएगी लेकिन फिलाल कुछ पर नजर डालीएगे नाली का कीड़ा, जलाद, औरंग जेब, मुपर थपड़, नामर्द, मसूद, ओसामा, दाउद, आईएसाई, आतंकवादी, नकारा बेटा, नशेडी, मानसिक बुढ़े, तानाशा, हिटलर और मोस्ट स्टूपिड पी-म प्रधान मंत्री मोदी ने हरियान की रैली में कॉंग्रेस और विपक्ष से मिल रही गालियों पर जवाब दिया इनके बड़े-बड़े नेताओं ने मुझे मानसिक तोर पर बिमार बताया, नीच आधमी बताया, यहां तक की ये भी पुछा गया कि मेरा पीता कौन थे, ये नहीं मालू पी-एम मोदी ने लोगों से कहा कि अपने बच्चों को विपक्ष की गालियों के टिक्ष्णरी से बजा कर रखें कॉंग्रेस के एक नेता ने मुझे गंदी नाली का कीडा कहा, पागल कुत्ता कहा, इनके और एक मंत्री मुझे वाहरस कहा सवाल ये है कि 2019 के लड़ाई जीतने के लिए लोक तंतर की गरीमा को तार तार क्यों किया जा रहा है 2019 के बाकी दो चरणों में जनता अब गाली गैंग को सबक सिखाने जा रही है Bureau Report, Z Media